बूर्णी आला फ्यू माई श्टुडेंट मैं सबसे तवले स्रीमति रेसमा देव इंटर्मेडियेट कालेज पकड़ियारी सुमपुर्द्वारा आयोचीत आंलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूँ आप लोड़ किया था जो कच्छा नौ के संख्या पध्धति से संबंदे उस पाठ से संबंदे पाठ परिजय था आज हम भाग दो आपके सामने लेके प्रस्तुत हुए हैं और इस भाग दो में हम आपको तच्छा नाइंट के संख्या पद्धति का एक्सरसाइज 1.1 कवर करेंगे इक्सरसाइज 1.1 बताएंगे तो आप इक्सरसाइज 1.1 के कुश्項 को, सवालों को आपके किताब में देखें कि आपकी किताब की क्या प्रस्न है, उन्हіं प्रस्नों को 67 परने शांकर नोड किया है जहां P और Q पुराइग है और Q is equal to not zero यह बाद आप से पुछा गया सवाल में कि क्या सुन्य एक पर्ले संख्या है तो मेरे प्रेच्छात्रों जब हम आपको परिच्या बता रहे थे इसका संख्या पर्थति का परिच्या बता रहे थे तो आपको हमने बताया था कि सुन्य एक क्या है पर्ले संख्या है सुन्य एक पर्ले संख्या है कैसे थोड़ा सा रफ्ता आगा बताते हैं हम बताया थे आपको कि सुन्य के नीचे हम बटे में कुछ भी लगा सकते हैं एक लिख सकते हैं सुन्य के नीचे आप दो लिख सकते है सब्सक्राइब आप्पटे छी डिजह अखे यह ग। सब्सक्राइब के साविक्राइब इसलिए हैं आपका सालूशन नहीं है सुन्ये पर मेस्च्छा है तथा इसे Pवाटे Q करूक है लिख सकते हैं मय है जैसे पी बरावर नहीं हूं तो ना नहीं षीक हमेस इस cómo ज़ह सकते हो लेकिन सुनने संटे सब्सक्राइब भी वरुप रूप ऑघ आप कर बस्तर दो थेंद दियान कि प्रस्तर और है तो यह करा रहा है कि तीन और चार में ज़ीच चेबने संख्याइब किजिए गीटर शार जाने शनक्राइब किये तो देखिए इसे हम कैसे का लिए इसे हम आई से लगाएं जी तली पीटनी हो अब क्या करें जबाएंगे साथ बटे साथ का गुड़ा कर देंगे यहां पर दूसरी संख्या क्या आपका चार तो चार को गुड़ा कर देंगे और हम सम्माने तरीके से गुड़ा करें तो सचोप और थाइफ टे साथ अब यह गुड़ा क्या जा रहा है जो निकलके आए उनका एक सीमा पराफ फोले आएगा इस नंबर से इस नंबर के बीच में होंगी अब देखिए चैनल पर देखिए चैनल पर यह लिए इस सवाल का उत्तर अब देखिए इस इस नंबर के बीचवाल का उत्तर अब देखिए इसकसाद सब्सक्राइब इंच्व तो फार्व संख्यां के यहां आँगे 5 आप भिए यहां चेना पांच है इसमें चोड़ दिया गया पांच और एक 6 होगए अब पाली संख्या लेगे तीन बट्टे पांच तीन बट्टे पांच में क्या करेंगे चैनल गुड़ा करेंगे चैनल अब यह पांच वह में संख्या आपकी इस परकार से निकल के आएंगी सब्सक्राइब जोर सब्सक्राइब करने यह के सब्सक्राइब कर देंगे उन घृट को फांच शब्सक्राइब हुआ है अभी आता प्रस्तन के चार देखंगी हम प्षंक के चार और आ था जस्ठाप狗 और अ नीचे दिए गए कठ़न सब्सक्रेइब है या सथ्य नीचे जिए गए जो नीचे दिए गए कठ़न है वह सथ्य आसते चलेएं जसा संख्या प्रते एक प्राक्रितिक संख्या होती है प्रते प्राक्रितिक संख्या एक प्राक्रितिक संख्या होती है तो यह सत्य है क्या है सत्य है जैसे देखिए प्राक्रितिक संख्या की क्या होती है आपको पढ़ाएं एक दो तीन से लेके अनंग तक जो भी संख्या होती है वह प्राक्रिक्तिक संख्या होती है उसма 0 नहीं होता है और पूर संख्या जो होती है वह 0 1 2 3 4 होती है उस Preis पूली हैistant तो यह प्राक्रितिक संख्या में तोतल की तोतल आजाएगा थीक है कारण लिखा वापते प्राक्रितिक संख्या पूर्ण संख्या का एक भाग होता है यह वाग होती है इसलिए यह यह आपका उपर वाला कथं क्या है सकते है अब दूसरे कथंकी न च्पकंतर दूसरे कथंसे होती है प्रते, इक पूर्ण संख्या होती है यह सही यह न करतल है तोगे मिल्कूल है देखेच कुण कि क्या होता है जीरो के साथ जीरो के साथ धनात्मक तथा जीरो के साथ सिर्फ धनात्मक संख्या होती है इसमें आपका पूर्ण संख्या होती है क्या है असथ है अब देखिए तीसरा क्या कर रहा है प्रतेग परमे संख्या एक पूर्ण संख्या होती है प्रतेग परमे संख्या पूर्ण संख्या क्या है यह कष्ण असक्या क्या है इस तरी इसमें बटेवाला मय कर सो होता नहीं है यह सिर्फ पूर्ण होती है इसमें प्रतेग पर्मे संख्या होती है यह कथन आपका क्या है असकते है इस प्रकार आपका संख्या पद्धती क्या एक्सर्शाइज 1.1 कतम हो गया इसके मतकुर सवालों को आप पढ़िए जो समझ में नहीं आएगा ओध हम लोगों के मौईल न